एशिया कब 2018 का आगाज बांगलादेश और श्रिलंका मैच के साथ हो गया है वहीं भारत का पहला मैच 18 सितंबर को हौंग कॉंग कॉंग की टीम के साथ होगा इसके अलावा 19 सितंबर को भारत का मुका अबला पाकिस्तान से होगा वैसे दर्शकों को जितना भारत पाकिस्तान मैच का इंतिजार है उतना ही धोनी को मैदान में देखने के लिए भी फैंस बेकरार है क्योंकि एशिया कप में धोनी का रिकॉर्ड हमेशा ही बेहत शांदार रहा है और इस बार भी धोनी कई रिकॉर्ड तोडने के लिए तयार है साथ ही धोनी कई और माइल स्टोन भी अपने नाम कर सकते हैं तो धोनी के लिए सबसे पहले बल्ले बाजी में रिकॉर्ड तोड़ने का मोका होगा आपको बताते महिंदर सिंग धोनी ने साल 2008 में अपना पहला एशिया कप खेला था उसके बाद साल 2010, 2012 और 2016 का एशिया कप टूनामेंट भी खेल चुके हैं चोटिल होने की वज़े से धोनी साल 2014 के एशिया कप में नहीं खेल पाये थे महिंदर सिंग धोनी एशिया कप में सबसे ज़्यादा रन बनाने वालों की सूची में पाचवे नमबर पर पहुंच सकते हैं धोनी के नाम एशिया कप में 13 मैचों में 95.16 की बेमिसाल औसस से 571 रन बनाने का रिकॉर्ड है तूनामेंट की दोरान 103 रन बनाती ही वो सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले टॉप 5 बल्लेबाजु की लिस्ट में जगय बना लेंगे श्रिलंका के सनत जैसूरिया 25 मैचों में 1220 रन के साथ टॉप पर काविज है इस वक्त पाचवे नमबर पर श्रिलंका के महिला जैवर्दने हैं जिनोंने 28 मैचों में 674 रन बनाए है दोनी के पास बल्लेबाजी के अलावा विकेट कीपिंग में भी रिकॉर्ड बनाने का मौका है दुनिया के महांतम विकेट कीपर में शुमार दोनी को एशिया कप का बैस्ट विकेट कीपर बनने के लिए 13 और विकेट लेने की तरकार है इस वक्त एशिया कप के 13 मैचों में धोनी के नाम 24 विकेट है इसमें 19 मैच और 5 स्टंपिंग शामिल है एशिया कप में सबसे ज़्यादा शिकार करने का रिकॉर्ड श्रिलंका के कुमार संगकारा के नाम है 27 कैच और 9 स्टंपिंग के साथ उन्होंने 36 शिकार किये है इसमें वो सरवादी करन बनाने वालों की लिस्ट में वारवे नंबर पर है 244 सरन बनाते ही धोनी श्रिलंका के तिलक रतने दिन्चान को पीछे छोड़ देंगे अब फैंस को इंदिजार है धोनी की उन बेमिसाल पारियों का जिसमें वोना सिर्फ विकेट कीपिंग बलकि बल्लेबाजी और इंटरनेशनल रिकॉर्ड तोड़ने के लिए भी तैयार दिखाई देंगे फ्लेम मीडिया रिपोर्ट